अपने मोबाइल में Play Store पर redeem code kaise डाल सकते हैं। हेलो फ्रेंड्स, आज के इसी वीडियो में जानेंगे कि अपने मोबाइल में Play Store पर redeem code को कैसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों, आपके पास में भी Play Store का कोई redeem code सबमिट कर सकते हैं, हम आज के इसी वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों, आप इसी वीडियो को एंड तक देख लेना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। तो दोस्तों, आपको भी समझ में आ जाएगा और आप भी अपने मोबाइल में Play Store पर redeem code को ऐड करना सीख के जाओगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब दो सब्सक्राइब कर देना और आपको पास में बेल घंटी दिखाई दे रही उसी घंटी को भी ऑल पर प्रेस कर देना। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में Play Store को ओपन कर लेना। दोस्तों, कई बार तो कोई सी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते हैं तो गाइस उसमें आपको पैसे डालने होते हैं या कोई redeem code डालना होता है, तो गाइस आप अपने मोबाइल में Play Store पर redeem code डाल दोगे तो गाइस आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो गाइस आप अपने मोबाइल में Play Store को ओपन करके आपका यहाँ पर कोने में अपनी प्रोफाइल दिखाई दे रही उस पर आपको क्लिक कर लेना। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा पेमेंट एंड सक्सेशन, उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा redeem code, उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो गाइस आपका यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन ओपन हो जाएगा। उसके बाद गाइस आपका यहाँ पर ऊपर ईमेल आईडी आ जाएगी। उसके बाद गाइस आपके पास में जो redeem code होगा उसको आपको टाइप कर लेना। टाइप करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर रिडीम पर क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो गाइस redeem code अवेलेबल होगा, तो गाइस आपको यहाँ पर छूट मिल जाएगी। उसके बाद गाइस आप redeem code को कैसे यूज कर सकते, जैसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिखा दे रहा बुक्स, उस पर आपको क्लिक कर लेना। या आप Play Store में किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड करते होंगे तो गाइस आपको यहाँ पर पैसे देने के लिए बोलेगा। जैसे फ्रेंड्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है मैं कहानियों की बुक को डाउनलोड करना चाहता हूँ, तो गाइस आपको यहाँ पर टेन रुपये देना पड़ेगा। तो गाइस आपको यहाँ पर टेन रुपये को अपने मोबाइल में redeem code की मदद से भी आपको सेक्शन पा सकते हो और कौन से भी एप्लीकेशन को अपने मोबाइल के अंदर ला सकते हो। तो चलिए दोस्तों, ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और फ्रेंड्स से वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों, आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइबर ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।